रवीश कुमार जी के NDTV से इस्तिफा देने के बाद दोस्तों लगातार NDTV से इस्तिफों का दौर जारी है यहां एक सिलसिला शुरू हो गया है लगातार बड़ी पोस्ट पर जितने भी बैटे लोग हैं वो NDTV से इस्तिफा देना शुरू कर चुके हैं और आप किसने अब चौका गया है यह इस खबर में हम आपको बताएंगे नमस्कार मेरा नाम जयनती जहा और आप देख रहे हैं दनेशन दोस्तों एंडी टीवी से इस्तिफा देने के बाद रवीश कुमार जी लगातार सुर्ख्यों में आये हैं पहले भी थे लगातार सुर्ख्यों में ल क्योंकि लगातार वो लोग एंडी टीवी छोड़ रहे हैं जो कि काफी सालों से एंडी टीवी पे पहली बात तो अपने पद पर विराजमान थे साथ ही काफी समय से वो एंडी टीवी के साथ जुड़े हुए थे और अब उनका अचानक से इस्तिफा देना ये एंडी तो एक चीह सी स्टार्ट हो गई है की पहले राधिकार रॉय प्रणवय रवें लगातार जो भी चानल वहां चोड़ना शूरू कर दिया जो कि अखी तक एंडी टीवी का एक तरीके से आधार रहें स्थम्भ रहे हैं दोस्तों अब किसने चोड़ा है वह आपको बता देते हैं अडारी ग्रूप अधिक्रेंड कर चुका है और इसके एक महीने बाद एंडी टीवी ग्रूप प्रेजिडेंट सुपर्णा सिंग समेत दो बड़े पत पर बैठे लोगों ने दोस्तों इस सिवा दे दिया है जहां सुपर्णा सिंग एंडी टीवी ग्रूप की प्रेजिडेंट रही है काफी समय से इस एंडी टीवी ग्रूप से वो जूड़ी रह आप समझ सकते हैं कि रभीष कुमार जी का NDTV के साथ जो रिष्टा रहा है वो कितना जादा पुराना रहा है साथ ही अगर बात करेंगे प्रोड़ाय रॉय और राधिका रॉय की दोस्तों तो उनका भी जो कारेकाल रहा है वो बहुत लंबा बहुत बड़ा रहा है ऐसे ही इस अब टाटा बाइबाई कहना शुरू कर दिया है वो क्यों शुरू किया है इस बात को शायद आप लोग समझ रहे होंगे अडानी ग्रुप ने जब से NDTV का अधिकरहन किया है दोस्तों तभी से NDTV पर से एक लोगप्रियता का विश्वास उठना जो है वो शुरू हो गया है पहले जिस तरह से NDTV को कहा जाता था कि NDTV एक मात्र मेंस्ट्री मीडिया में एक ऐसा चानल बचा है जो पूरी तरीके से सरकार से सवाल पूछना जानता है सरकार की आलोचना करना जानता है और शायद इसलिए तमाम खबरें भी आए कि NDTV को गौर्मेंट की तरफ से एड्स क सपोर्ट नहीं मिलता दोस्तों क्योंकि NDTV लगातार सरकार से सवाल पूछना जानता है अभी भी हो सकता है कि थोड़े समय तक यह जो कारवा है यह चलता रहे लेकिन रवीश कुमार जी के इस्तिफा देने के बाद से ही एक तरह से यह जो दौर है यह शुरू हो गया है कि इस्तिफे दिये जाएंगे और इस्तिफे दिये जाएंगे तो नया स्टाफ आएगा और वो नया स्टाफ NDTV को किस रूप में बदलेगा यह भली भाती इस बात का आकलन किया जा सकता है इस बात की संभावनाई जताई जा सकती है देखिए दोस्तों तकरीबन एक महीना हो टेक ओवर को अडानी ग्रूप ने तकरीबन एक महीने पहले पूरे NDTV ग्रूप का टेक ओवर किया था और उसके होने के बाद चानल की ग्रूप प्रेजजेंट सुपर्णा सिंग ने तो देखिया अभी इस्तिफा दिया ही है इनके अलावा दो और लोगों ने इस्तिफा साथ ही चीफ टेकनो लोजी प्रोड़क्ट ओफीसर है कवल जीत सिंग बेदी उनोंने भी इस्तिफादे दिया है तो तीन लोग इस्तिफा सुर्ख्यों में, वरिष्ट पत्र का रभीṣ कुमार जी के नाम हो वह से निकल गए मिनें निकल गए तो सुर्खों में इसलिये हैं क्यूंगि र्वीश कुमार जीन estéफा दिया मेरोहत्वектив त्रॉड़ राधिका स्टाफ है दोस्तों एक एक करके वो भी NDTV को अलवीदा कह रहा है उसका कारण क्या है उसका कारण यह है कि जब कोई बड़ा उद्योगपती इस देश का वो उद्योगपती जिसको सीधे तौर पर आरोप लगता है ज्मिन पर कि उनका उनके उनका जो साथ है उनको जो साथ मि टेक ओवर करता है जो कि काफी समय से निश्पक्ष पत्रकारिता के लिए जाना जा रहा था काफी समय से उसके पत्रकार तमाम सरकार से बेखौफ होकर बेजज़क निडर होकर सवाल पूछने के लिए जाने जा रहे थे अगर उस चैनल का अधिगरहन करने के लिए एक उद कर दी गए उस चानल पर चाबुक चलाना शुरू कर दिया गया एक एक करके एक के बाद एक दिन जो है शेर खरीदने में जा रहा था और आखरकार हुआ यह कि अड़ानी ग्रूप ने लगभग लगभग जो शेर है वो एंडीटीवी ग्रूप के खरीद लिया और कितनी सदस दारी गई है यह भी मैं आपको बताऊंगी डारेक्टर सजय पुगाली संजय पुगालिया ने लिखा कि सुपड़ना सिंग अरिजीच चटरजी और कवल जीच सिंग बेदी ने अपना इस्तिफा सौंब दिया है और उन्होंने एंडीटीवी से आगे बढ़ने का फैसला क किया है वह समू के लिए ताकतवर स्थम्ब की तरह रहे हैं हम उन्हें बविश्य के लिए शुप कामनाई देना चाहते हैं अब एंडीटीवी के संस्थापक प्रणय रॉय राधिकार रॉय तो पहली अपना इस्तिफा दे चुके थे लिकिंस्तिफा देने से पहले अपने 32.26% हिस्सेदारी जो है दोस्तों उसका 27.26% उन्होंने अडानी समूख को बेच दिया था बेचा था या उनके ओपर दबाव बनाये गया था इसकी पुष्टी अभी तक भी नहीं हो पाती है क्योंकि उन्होंने इसकी पुष्टी नहीं करनी चाही लेकिन जिस तरह से उन् लगातार इस्तिफों का दौर जारी क्यों है देखे अडानी समूख को बेच दिया गया था इसके अलावा और पी आर ने की कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेट कंपनी को 99.9% शेर जो है ट्रांसफर किये थे और इस तरह से एंडी टीवी में 39.8% हिस्सेदारी उनको मिल टीव के बाद ही यह जो इस्तिफों का दौर है यह जारी है दोस्तो और अभी इस्तिफात जगातार जारी है कि लगातार जारी इस बात को समझे जा सकता है और देखे एव जो है नदीटीवी से रभीष कुमार जी剛剛 जब इस्तिफा दिया तभी से एड़ि आडा यह जो है Yukar channel का कि शुरू से लेकर अभी तक जो चलता आ रहा है क्या वहीं आगे तक चलने दिया जाएगा क्या वो निशुपक्ष कुमार जी के रहते हो रही थी यह राधिक रोई जी टहिस रहते हो برश पूलते गी नजब that you are in to the time we are the好啦 ontас कि किई ब्रोग्राम को लेकर किसी मामले को लेकर past Acts 13 1 वाल खाबर बनाना चाहते तो हमें कोई Jahren सही मिलें काम करने की अजादी थी वह लोगों के ऊपर चाबुक नहीं चला करनी, आपको यही खबर करनी है क्योंकि इस खबर से टीयार पी आएगी या फिर इस खबर से आपकी जो कही कहीं न कहीं चाटुकारीता है वो नजा आए सरकार के प्रती तो ऐसे खबर को करना और न उनकिरना इसका तौर इसका सीधा सीधे तौर पर अधिकार जो था धीर सामने आरहा है जब लोग इस्तिफा दे रहे हैं दोस्तों अधिट्बी से अब ऐसे में देखना यह कि आभी तो दो थीन लोगों ने ही इस्तिफा दिया है इससे पहले तीन लोग और इस्तिफा दे चुए है अब आगे जाकर और कितने महत्वपूर्ण लोग महत्वपूर्ण पदों पर विराजमान लोग इस्तिफा देते हैं ये देखने वाली बात होगी बैराल इस खबर पर आपके राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइए का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार